नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपनी YouTube channel quality content studio पर। तो दोस्तों आज हम लोग शुरू करने वाले हैं आधुनिक भारतीय इतिहास को, यानी कि Modern History को, जिसके अंतर्गत दोस्तों आज हम लोग कवर करने वाले हैं यूरोपीय कंपनी के आगमन से संबंधित इसके संपूर्ण इतिहास के संबंध में, जिससे संबंधित आज का सेशन पार्ट वन के संबंध में है। सो दोस्तों सबसे पहले हम लोग एक मैप की हेल्प से यूरोपीय कंपनियों के आगमन संबंधित इसकी समान जानकारी पढ़ेंगे, यानी कि इसका बेसिक जानने का सबसे पहले हम लोग प्रयास करेंगे। फिर दोस्तों हम लोग जानेंगे पुर्तगाली कंपनी के आगमन संबंधित इसके सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं के संबंध में, जिसमें दोस्तों सबसे पहले हम लोग फ्रांसिस्को डी अल्मेडा के बारे में पढ़ेंगे, फिर पढ़ेंगे अल्बुकर्क के संबंध में, नीनो डी कुन्हा और अंत में दोस्तों इससे संबंधित अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं को भी जानेंगे। और लास्ट में दोस्तों डच कंपनी के आगमन संबंधित भी हम लोग पॉइंट सभी कवर करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यूरोपीय कंपनियों के आगमन से संबंधित इसकी समान जानकारी के अंतर्गत दोस्तों इन बिंदुओं को हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे, बाद में दोस्तों इन बिंदुओं को हम लोग मैप की हेल्प से समझने का भी प्रयास करेंगे। भारत में आने वाली दोस्तों यूरोपीय कंपनियों के समान जानकारी के संबंध में देखें तो इन कंपनियों का भारत में आने का जो मूल उद्देश्य था मसालों का व्यापार करना था। हालाँकि दोस्तों ये यूरोपीय कंपनी मसालों के अलावा भी कई अन्य चीज़ों का भी भारत में व्यापार करती थी, लेकिन दोस्तों प्रारंभिक चरण में इस कंपनियों का जो मूल उद्देश्य था वो मसालों का व्यापार करना ही था। चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी से पहले दोस्तों अरब देश भारत से मसाले खरीदकर पूरे यूरोप में महँगे दामों में बेचते थे, यानी कि दोस्तों यूरोप देश भारत में डायरेक्ट व्यापार नहीं कर पाते थे। पहले अरब देश भारत से माल खरीदते थे, बाद में यूरोप में बेचते थे। उस समय दोस्तों यूरोप से भारत जाने के लिए कोई समुद्री मार्ग नहीं खोजा गया था, केवल यूरोपवासी अरब होते हुए भारत आ सकते थे और यूरोपवासी दोस्तों अरब होते हुए भारत में व्यापार करने का प्रयास करते थे। लेकिन दोस्तों यूरोपीय देशों को भारत में व्यापार करने में अरब देश बाधा उत्पन्न करते थे, यानी कि दोस्तों अरब देश यूरोपीय देशों को अपनी सीमा से होते हुए भारत नहीं जाने देते थे। इसी बीच दोस्तों यूरोपवासियों ने भारत जाने का कोई दूसरा मार्ग खोजने का प्रयास किया और इसी क्रम में दोस्तों यूरोप में एक देश है स्पेन, यहाँ के एक नाविक थे जिनका नाम था कोलंबस। इन्होंने दोस्तों भारत जाने के रास्ते की खोज करने के प्रयास में सन चौदह सौ बानवे ईस्वी में अमेरिका की खोज की थी। हालाँकि दोस्तों कोलंबस ने अमेरिका की खोज नहीं की थी, बल्कि दोस्तों यूरोप से अमेरिका जाने की जो समुद्री मार्ग की खोज कोलंबस ने की थी। इसी क्रम में दोस्तों एक पुर्तगाली नाविक थे, इनका नाम था वास्को डी गामा। इन्होंने चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में दोस्तों भारत जाने के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी। तो इस प्रकार दोस्तों इन सभी कारणों से स्पेन के नाविक कोलंबस ने दोस्तों अमेरिका की खोज की, यानी कि यूरोप से अमेरिका जाने की खोज की, और वास्को डी गामा ने दोस्तों यूरोप से भारत जाने के लिए समुद्री मार्ग की खोज की।
इस मैप की हेल्प से जानने का हम प्रयास करें तो दोस्तों इतना एरिया ये यूरोप का एरिया कहलाता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये अरब देश आते हैं और इसी के बगल में दोस्तों भारत पड़ता है। और जब दोस्तों यूरोपवासी अरब होते हुए भारत जाने का प्रयास करते थे, तब दोस्तों अरब देश यूरोपियों को भारत जाने में बाधा उत्पन्न करते थे। इसी बीच दोस्तों कई यूरोपीय देशों ने भारत जाने का कोई दूसरा विकल्प चुनने का प्रयास किया। इसी क्रम में दोस्तों यहाँ पर एक देश पड़ता है स्पेन, और स्पेन के नाविक दोस्तों कोलंबस ने चौदह सौ बानवे ईस्वी में भारत जाने के प्रयास में वो चला गया अमेरिका। इस प्रकार दोस्तों कोलंबस ने अमेरिका की खोज की। और इसी क्रम में दोस्तों स्पेन के जस्ट बगल में एक देश पड़ता है जिसका नाम है पुर्तगाल। पुर्तगाल का निवासी दोस्तों वास्को डी गामा लगभग अमेरिका की खोज के छः साल बाद पुर्तगाल से होते हुए सबसे पहले दोस्तों वास्को डी गामा अफ्रीका के एक स्थान पर जिसका नाम था केप ऑफ गुड होप, वहां पर पहुंचा। वहां पर कहा जाता है कि दोस्तों वास्को डी गामा की मुलाकात एक गुजराती नाविक से हुई और गुजराती नाविक की हेल्प से दोस्तों वास्को डी गामा भारत के केरल राज्य के कालीकट नामक स्थान पर पहुंचा। तो इस प्रकार दोस्तों वास्को डी गामा ने यूरोप से भारत जाने की समुद्री मार्ग की खोज की थी। और अब आइए दोस्तों हम लोग जानते हैं पुर्तगाली कंपनी के भारत में आगमन के संबंध में। भारत आने वाले दोस्तों पहले यूरोपीय व्यक्ति माने जाते हैं पुर्तगाली। चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में दोस्तों वास्को डी गामा जो एक पुर्तगाली निवासी था वो भारत आया था। वास्को डी गामा पहले दोस्तों जैसा कि हमने पढ़ा कि पुर्तगाल से चला और अफ्रीका के एक स्थान केप ऑफ गुड होप पर पहुंचा। और फिर दोस्तों केप ऑफ गुड होप पर दोस्तों वहां पर एक गुजराती नाविक की मुलाकात वास्को डी गामा से हुई और उसने दोस्तों वास्को डी गामा को भारत जाने का रास्ता दिखाया। और फाइनली दोस्तों वास्को डी गामा भारत के केरल राज्य के कालीकट नामक स्थान पर पहुंचा। कालीकट के राजा को दोस्तों उस समय जेमोरिन कहा जाता था। जिस प्रकार दोस्तों हम जानते हैं कि दिल्ली सल्तनत के दौरान जो राजा होते थे उन्हें सुल्तान कहा जाता था और जो मुगल काल के राजा होते थे उन्हें बादशाह कहा जाता था। उसी तरह दोस्तों कालीकट के राजा को एक टाइटल दिया जाता था जिसको जेमोरिन कहा जाता था। और जेमोरिन ने दोस्तों वास्को डी गामा का भव्य स्वागत किया कालीकट में। वास्को डी गामा दोस्तों वापस पुर्तगाल जाते समय जहाज़ों में बहुत सारा मसाला भरकर ले गया था। और कहा जाता है कि दोस्तों इन मसालों से वास्को डी गामा को 60 से चौंसठ गुना मुनाफा यानी कि प्रॉफिट हुआ। और इतना प्रॉफिट देखकर दोस्तों यूरोप के अन्य देश के व्यापारियों ने भी भारत से व्यापार करने का प्रयास किया। और इसी क्रम में हम दोस्तों जानेंगे कि सबसे पहले पुर्तगाली आए, फिर डच आए, फिर अंग्रेज, फिर फ्रांसीसी। इस प्रकार सभी देशों ने दोस्तों भारत से व्यापार करने का प्रयास किया।
वास्को डी गामा दोस्तों पहली बार तो चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में आया था, बाद में दोस्तों ये दूसरी बार आया था, ये आया था 1502 ईस्वी में। अब जब दोस्तों ये व्यापारी भारत से व्यापार करने लगे थे तब दोस्तों इनको एक, एक ऐसे स्थान की आवश्यकता पड़ी जहां पर दोस्तों ये अपना मसाला रख सकते थे और इन मसालों की सफाई करके और इन मसालों की वो पैकिंग कर सकते थे। यानी कि दोस्तों अब इन व्यापारियों को एक कारखाने की आवश्यकता पड़ी थी। इसी क्रम में दोस्तों भारत में पहली पुर्तगाली फैक्ट्री यानी कि कारखाना खोला गया 1503 ईस्वी में। कहाँ पर? तो कोचीन में। तो दोस्तों ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि पहला पुर्तगाली कारखाना या पहली पुर्तगाली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की गई थी, तो कोचीन में। कब? तो 1503 ईस्वी में। तो ये कुछ पॉइंट है दोस्तों जो आपको याद रखने हैं। चलिए अब आइए दोस्तों हम जानते हैं फ्रांसिस डी अल्मेडा के संबंध में। अल्मेडा की बात करें तो दोस्तों ये भारत में 1505 ईस्वी में आए थे और ये 1509 ईस्वी तक दोस्तों भारत में रहे थे। ये दोस्तों भारत में भेजे गए पहले पुर्तगाली गवर्नर माने जाते हैं। तो यहाँ पर एक पॉइंट याद रखना है कि पहला पुर्तगाली गवर्नर किसे कहा जाता है या फिर पहला पुर्तगाली वायसराय किसे कहा जाता है, तो फ्रांसिस डी अल्मेडा को। अल्मेडा ने दोस्तों सन 1505 ईस्वी में भारत में दूसरी पुर्तगाली फैक्ट्री कुन्नूर में स्थापित की थी। पहली पुर्तगाली फैक्ट्री स्थापित हुई थी दोस्तों कोचीन में, और कोचीन दोस्तों केरल में पड़ता है। चूंकि दोस्तों वास्को डी गामा सबसे पहले केरल में आया था तो पहली फैक्ट्री केरल में ही कोचीन में स्थापित कर दी गई थी और दूसरी फैक्ट्री कुन्नूर में स्थापित की गई थी। फ्रांसिस डी अल्मेडा ने दोस्तों एक पॉलिसी चलाई थी जो कई बार एग्जाम में पूछी जाती है कि ब्लू वाटर पॉलिसी किसने चलाई थी, तो फ्रांसिस डी अल्मेडा ने। इस ब्लू वाटर पॉलिसी का जो मेन पर्पस था वो हिंद महासागर पर पूरी तरह से नियंत्रण यानी कि कंट्रोल करने का था। फ्रांसिस डी अल्मेडा दोस्तों अपनी नौसेना के बल पर हिंद महासागर पर पूरा नियंत्रण करना चाहता था। इसी कारण दोस्तों उसने ब्लू वाटर पॉलिसी चलाई थी। चूंकि दोस्तों भारत की उस समय कोई नौसेना नहीं थी और आसानी से दोस्तों पुर्तगाली हिंद महासागर पर नियंत्रण कर सकते थे अपनी नौसेना के बल पर। चूंकि दोस्तों उस समय पुर्तगाल की नौसेना सबसे शक्तिशाली नौसेनाओं में से एक थी। और चूंकि दोस्तों अल्मेडा हिंद महासागर पर नियंत्रण करने लगा था तो दोस्तों इसे रोकने के लिए मिस्र, तुर्की और गुजरात की संयुक्त मुस्लिम नौसेना के बेड़े ने दोस्तों अल्मेडा से एक युद्ध लड़ा, जिसे दोस्तों इतिहास में चोल का युद्ध कहा जाता है। ये युद्ध लड़ा गया था 1508 ईस्वी में और अल्मेडा को दोस्तों फाइनली इस संयुक्त सेना ने पराजित कर दिया था। तो ये कुछ पॉइंट है दोस्तों फ्रांसिस डी अल्मेडा के संबंध में जो आपको याद रखना है। चलिए अब आइए दोस्तों हम जानते हैं अल्बुकर्क के संबंध में। जैसा कि दोस्तों हम लोग जानते हैं कि जो पहला वायसराय था जिसका नाम था अल्मेडा, उसे दोस्तों गुजरात, मिस्र और तुर्की की सेना ने पूरी तरह से पराजित कर दिया था। और जब दोस्तों अल्मेडा पराजित हो गया, तब पुर्तगाल के राजा ने दूसरा वायसराय भारत में भेजा था, जिसे दोस्तों अल्बुकर्क के नाम से जाना जाता है। अल्बुकर्क दोस्तों 1509 ईस्वी में भारत आने वाले दूसरे पुर्तगाली वायसराय या दूसरे पुर्तगाली गवर्नर के रूप में जाने जाते हैं। अल्बुकर्क दोस्तों भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है। अल्बुकर्क ने दोस्तों कोचीन को अपनी सर्वप्रथम राजधानी बनाई। तो कोचीन को राजधानी बनाने वाला पहला गवर्नर कौन था पुर्तगाली? तो अल्बुकर्क था। अल्बुकर्क ने दोस्तों 1510 ईस्वी में गोवा को बीजापुर के शासक आदिल शाह से छीन लिया था। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि गोवा पर अधिकार सर्वप्रथम किस पुर्तगाली ने किया था? तो अल्बुकर्क ने किया था। किससे छीना था? तो बीजापुर के शासक आदिल शाह से। जिस गोवा पर दोस्तों 1510 ईस्वी में पुर्तगालियों ने अधिकार किया था, वो दोस्तों आज़ादी के कई साल बाद 1961 ईस्वी में दोस्तों विजय ऑपरेशन के तहत पुर्तगालियों से पूरी तरह से आज़ाद हुआ था। तो गोवा दोस्तों कब आज़ाद हुआ पूरी तरह से? तो 1961 ईस्वी में। कब अधिकार किया गया था गोवा पर पुर्तगालियों के द्वारा? 1510 ईस्वी में। अल्बुकर्क के दोस्तों कृष्णदेव राय जी से काफ़ी संबंध थे। वो कृष्णदेव राय जी से घोड़े का व्यापार करता था। कृष्णदेव राय जी दोस्तों उस समय विजयनगर साम्राज्य के शासक थे। जिस प्रकार दोस्तों अल्मेडा ने ब्लू वाटर पॉलिसी चलाई थी, उसी तरह दोस्तों अल्बुकर्क ने भी भारत में पुर्तगालियों की आबादी बढ़ाने के लिए भारतीय स्त्रियों के साथ पुर्तगाली पुरुषों के साथ विवाह करने की नीति चलाई थी। अल्बुकर्क ने दोस्तों भारत में थ्री जी मॉडल चलाया था। अल्बुकर्क के इस थ्री जी मॉडल का तात्पर्य दोस्तों गॉड गोल्ड ग्लोरी से था, जिसमें दोस्तों गॉड का तात्पर्य भारत में ज़्यादा से ज़्यादा ईसाई धर्म के प्रचार से था और गोल्ड का तात्पर्य दोस्तों भारत में ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा यानी कि पैसे कमाने से था। और ग्लोरी का तात्पर्य दोस्तों पूरे विश्व में पुर्तगाल का नाम कमाने या पुर्तगाल की ख्याति प्राप्त करने का था। तो दोस्तों अल्बुकर्क से संबंधित ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो आपको याद रखने हैं। चलिए अब आइए दोस्तों हम जानते हैं नीनो डी कूना के संबंध में। नीनो डी कूना दोस्तों अगले पुर्तगाली गवर्नर माने जाते हैं, जिन्होंने 1530 ईस्वी में गोवा को अपनी राजधानी बनाई थी। इससे पहले दोस्तों पुर्तगाल की राजधानी थी कोचीन, जो अल्मीडा ने बनाई थी। लेकिन जब दोस्तों नीनो डी कूना शासक बने तो इन्होंने अपनी राजधानी बदल दी कोचीन से गोवा। तो गोवा को अपनी राजधानी बनाने वाला पुर्तगाली गवर्नर कौन था? तो नीनो डी कूना था। नीनो डी कूना ने दोस्तों अपने शासनकाल के दौरान तीन महत्वपूर्ण स्थानों पर अपना अधिकार किया था। वे तीन महत्वपूर्ण स्थान हैं दोस्तों बेसिन, दीव और दमन। पंद्रह ईस्वी में दोस्तों नीनो डी कूना ने बेसिन पर अधिकार किया, 1535 ईस्वी में दोस्तों दीव पर उसने अधिकार किया और पंद्रह ईस्वी में उसने दमन पर अधिकार किया।
नीनो डी कूना ने दोस्तों ये तीन महत्वपूर्ण जो स्थान जीते थे, ये लगभग एक ही स्थान के आसपास पड़ते हैं। जैसे कि दोस्तों दमन, ये यहाँ पर, द्वीप यहाँ पर और बेसिन इसके बीच में पड़ता है। तो इन तीन महत्वपूर्ण स्थानों पर दोस्तों नीनो डी कूना ने अपने शासनकाल के दौरान अधिकार किया था। बंगाल के हुगली नामक स्थान पर भी दोस्तों नीनो डी कूना ने अधिकार कर लिया था। दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है नीनो डी कूना से संबंधित जो आपको याद रखने हैं। चलिए अब आइए दोस्तों हम जानते हैं पुर्तगाली कंपनी से संबंधित इसके अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के संबंध में। सबसे पहले दोस्तों भारत आने वाले यूरोपीय व्यक्ति माने जाते हैं पुर्तगाली, जो आए थे चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में। और सबसे बाद में दोस्तों भारत से जाने वाले यूरोपीय व्यक्ति भी पुर्तगाली थे, जो 1961 ईस्वी में गए थे गोवा से। पहली पुर्तगाली फैक्ट्री दोस्तों यानी कि कारखाना कोचीन में स्थापित किया गया था 1503 ईस्वी में। भारत में दोस्तों तंबाकू की खेती सर्वप्रथम पुर्तगालियों ने ही प्रारंभ की थी। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको याद रखना है कि भारत में सर्वप्रथम तंबाकू की खेती किसने प्रारंभ की थी, तो पुर्तगालियों ने प्रारंभ की थी। किसके शासनकाल में, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है कि जहांगीर के शासनकाल में। जहांगीर के शासनकाल में दोस्तों पुर्तगालियों ने सबसे पहले तंबाकू की खेती भारत में प्रारंभ की थी। भारत में सर्वप्रथम दोस्तों कालीकट और गुजरात में जहाज निर्माण का कार्य पुर्तगालियों ने ही शुरू किया था। जैसा कि दोस्तों हम जानते हैं कि जब पुर्तगाली भारत में आए थे तो भारत की अपनी कोई नौसेना नहीं थी, और जब पुर्तगाली आए तभी ही दोस्तों भारत में जहाज निर्माण का कार्य स्टार्ट हुआ था कालीकट और गुजरात में। भारत में दोस्तों प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत भी पुर्तगालियों ने ही की थी। तो प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत दोस्तों भारत में किसके द्वारा की गई थी, तो पुर्तगालियों के द्वारा। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। पुर्तगालियों के द्वारा ही पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में दोस्तों गोवा में पहली प्रिंटिंग प्रेस भारत में स्थापित की गई थी। तो पहली प्रिंटिंग प्रेस दोस्तों कहाँ पर स्थापित हुई थी, गोवा में। किसके द्वारा स्थापित की गई थी, तो पुर्तगालियों के द्वारा। भारत में दोस्तों गोथिक स्थापत्य कला की शुरुआत भी पुर्तगालियों की देन मानी जाती है। तो ये कुछ पॉइंट है दोस्तों पुर्तगालियों कंपनी से संबंधित। इसके अलावा दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं कि अल्मेडा ने एक ब्लू वाटर पॉलिसी चलाई थी, जिसके तहत वह हिंद महासागर पर पूरा कंट्रोल करना चाहता था। पुर्तगालियों ने दोस्तों अपनी एक सेना जिसका नाम था इस्तार्दो द इंडियन, इस सेना को दोस्तों पुर्तगालियों ने हिंद महासागर पर तैनात किया था और इस सेना के बल पर ही दोस्तों हिंद महासागर पर पुर्तगालियों ने पूरी तरह से कब्जा कर लिया था। पुर्तगालियों ने दोस्तों कार्ज आर्मेदा काफिला पद्धति का प्रयोग कर हिंद महासागर पर कार्तेन नामक टैक्स यानी कि कर लागू किया था। यानी कि दोस्तों अब कोई भी देश हिंद महासागर से होते हुए व्यापार करता था तो उसे कार्तेन नामक टैक्स देना पड़ता था। तो हिंद महासागर पर कौन सा टैक्स लगाया गया था, तो कार्तेन नामक टैक्स लगाया गया था पुर्तगालियों के द्वारा। पुर्तगालियों के बिना परमिट के दोस्तों भारतीयों को भी हिंद महासागर में प्रवेश वर्जित था।
यहाँ तक कि दोस्तों भारतीय राजा भी जब हिंद महासागर से होते हुए सफ़र करते थे तो उनको भी कार्तेन नामक टैक्स देना पड़ता था। इसके अलावा दोस्तों ये एक्स्ट्रा दो पॉइंट हैं जो आपको याद रखने हैं, जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में दोस्तों शाहजहां ने हुगली को पुर्तगालियों से छीन लिया था। इसके अलावा दोस्तों अकबर के दरबार में आने वाले पहले दो पुर्तगाली पादरी के नाम आपको याद रखने हैं, वे हैं मानसरेट और फादर एकाबीवा। सो दोस्तों ये कुछ पॉइंट है पुर्तगाली कंपनी से संबंधित कुछ अन्य महत्वपूर्ण बिंदुओं के संबंध में। पुर्तगाली कंपनी से संबंधित इतने ही महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो आपको याद रखने हैं। चलिए अब आइए दोस्तों हम जानते हैं डच कंपनी के आगमन के संबंध में। पुर्तगाली कंपनी के आगमन के संबंध में दोस्तों हम लोग पढ़ चुके हैं। अब आइए दोस्तों हम जानते हैं डच कंपनी के आगमन के संबंध में। डच दोस्तों नीदरलैंड या हॉलैंड के निवासियों को कहा जाता है। भारत आने वाले पहला डच व्यक्ति दोस्तों कर्नेलिस डी हाउटमैन था। ये भारत आया था पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में। डचों ने दोस्तों अपना पहला कारखाना 1605 ईस्वी में मछलीपट्टनम में स्थापित किया था, जबकि दोस्तों पुर्तगालियों ने अपना पहला कारखाना कोचीन में स्थापित किया था। डच ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसे दोस्तों United East India Company Netherland के नाम से भी जाना जाता है, इसकी स्थापना दोस्तों 1602 ईस्वी में हुई थी। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी, तो 1602 ईस्वी में। जैसा कि दोस्तों हम लोग जानते हैं कि सबसे पहले पुर्तगाली आए, फिर डच आए, फिर अंग्रेज, फिर फ्रांसीसी। तो इस क्रम में दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं कि सभी कंपनी भारत में व्यापार करने लगी थी, तो इन कंपनियों में मतभेद भी होने लगे थे, आपस में ये कंपनियां भी लड़ने लगी थी। और इसी बीच दोस्तों डच और अंग्रेजों के मध्य सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में वेदरा का युद्ध हुआ था। और इस युद्ध में दोस्तों डच पूरी तरह से पराजित हो जाते हैं और इस युद्ध में दोस्तों डच का भारत में पूरी तरह से सफाया हो जाता है। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट है डच ईस्ट इंडिया कंपनी से संबंधित जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद है दोस्तों आपको सेशन अच्छा लगा होगा। इससे पहले दोस्तों हमने मध्यकालीन इतिहास पूरा कवर किया है, थ्योरी प्लस एमसीक्यू वीडियो दोनों की वीडियो दोस्तों अलग-अलग प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी, आप उसे देख सकते हैं। इस वीडियो कंटेंट की PDF भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट DONLOAD कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and good bye.